प्रधानमंत्री narendra modi 12 मार्च को काशी में रहेंगे। उनके साथ फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों भी होंगे। काशी प्रवास के दौरान दोनों के बीच कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर बातचीत होगी। साथ ही कई करार भी होने की संभावना है। प्रधानमंत्री के दौरे को लेकर varanasi में तैयारियाँ जोरों पर हैं।
बारह तारीख को माननीय प्रधानमंत्री जी का और फ्रांस के राष्ट्रपति का आगमन यहाँ पे हो रहा है, प्रस्तावित है और लगभग छः घंटे का कार्यक्रम यहाँ पे रहेगा। उसकी पूरी तैयारियाँ की जा रही हैं। जब विस्तृत कार्यक्रम प्राप्त हो जाएगा तो इसके बारे में और विस्तार से बात की जा सकेगी।
सर जो प्रारंभिक प्रोटोकॉल आने की
अभी प्रारंभिक प्रोटोकॉल सिर्फ यह है कि कार्यक्रम
नौका विहार varanasi
अभी प्रारंभिक ही हैं चीज़ें। अभी प्रारंभिक चर्चा में ट्रेड फैसिलिटी सेंटर और घाट, अस्सी घाट से लेकर के दशाश्वमेध तक के कार्यक्रमों की सूचना प्राप्त हुई।
उनके कार्यक्रम को लेकर कुछ आप लोगों ने आदेश दिए।
पूरी तैयारियाँ की जा रही हैं। सुरक्षा के व्यवस्था, शांति व्यवस्था, यातायात का प्रबंधन और किसी को असुविधा न हो, ये जो हमारे कार्य हैं इस पे हम लोग काम करना शुरू कर दिए।
गंगा किनारे स्थित बृजरमा पैलेस भारत और फ्रांस के दोस्ताना संबंधों की मजबूती का साक्षी बनेगा। 12 मार्च को यहाँ भारत के प्रधानमंत्री narendra modi और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों साथ में लंच करेंगे। इस दौरान सामरिक महत्व के मुद्दों के साथ ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता संबंधी भारत के दावे को फ्रांस के समर्थन पर भी चर्चा होगी। लंच के बाद दोनों राजनेता कुछ देर पैलेस में ही विश्राम करेंगे, फिर शाम को गंगा आरती देखेंगे। दरभंगा घाट पर शाम ढलने से पहले ही सांस्कृतिक आयोजन शुरू हो जाएँगे। प्रधानमंत्री modi और फ्रांस के राष्ट्राध्यक्ष इमैनुअल मैक्रों के आगमन को देखते हुए बृजरमा पैलेस के एंटीक इंटीरियर को स्मार्ट लुक दिया जा रहा है। होटल की साफ सफाई से लेकर रंगाई पुताई तक का काम शुरू हो चुका है। होटल प्रबंधन से जुड़े लोग डाइनिंग एरिया को भी विशेष लुक देने के लिए दिन रात मशक्कत कर रहे हैं। बृजरमा पैलेस के चारों ओर नए सिरे से सीसीटीवी कैमरे भी लगाए जा रहे हैं। दरभंगा घाट पर 30 लोगों की टीम साफ सफाई और साज सज्जा के लिए लगाई गई है। सोमवार को दरभंगा घाट की सीढ़ियों और मुख्य प्लेटफॉर्म पर लगे होली के रंगों को रगड़ रगड़ कर साफ किया गया। घाट की दीवारों पर लगाए गए पोस्टर भी साफ हुए। दरभंगा घाट पर हरियाली के लिए तरह तरह के फूलों वाले गमले भी रखे जाएँगे।
सन 1912 में नागपुर नरेश के मंत्री श्रीधर मुंशी ने राणा महल और घाट का निर्माण कराया था। वर्ष 1920 में दरभंगा के राजा कामेश्वर नाथ ने इस घाट के दक्षिणी हिस्से को क्रय कर लिया और यहाँ दरभंगा महल का निर्माण किया गया। तब से मुंशी घाट के इस हिस्से का नाम दरभंगा घाट और महल का नाम दरभंगा महल पड़ा। बाद में दरभंगा नरेश की इस संपत्ति को बनारस के उद्यमी बृजपाल दास ने क्रय किया और इसका नाम बृजरमा पैलेस हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ काशी आ रहे फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो का गंगा तट पर भारतीय शास्त्रीय विधि से स्वागत होगा। मोटर बोट से दरभंगा घाट पर उतरते ही दोनों नेताओं पर गुलाब की पंखुड़ियों के साथ ही गुलाब जल छिड़का जाएगा। पारंपरिक परिधान में आठ आठ कन्याएँ और धोती कुर्ता और बनारसी दुपलिया टोपी लगाए आठ आठ पुरुष गुलाब जल और पंखुड़ियों की वर्षा करेंगे। ग्यारह वैदिक ब्राह्मणों का दल स्वस्ति वाचन आरंभ करेगा। दोनों नेताओं को केसर का तिलक लगाकर रुद्राक्ष की माला और शिवनामी भेंट की जाएगी। कैंट थाना क्षेत्र के भक्ति नगर लेन नंबर दो निवासी मंगल सिंह प्लांटिंग का काम करते हैं। उनके दो बेटों में विकास सिंह बड़ा था। 28 वर्षीय विकास सिंह उर्फ छोटू रविवार की रात साढ़े दस बजे शराब के नशे में घर आया और किसी बात को लेकर घर वालों से झगड़ा करने लगा। आधे घंटे तक घर वालों से झगड़ने के दौरान उसने कुछ बर्तन भी फेंके। कुछ देर बाद उसने तमंचे से खुद को गोली मार ली। पुलिस के अनुसार मृतक पर कैंट थाने में चोरी, छिनैती और लूट के कई मामले दर्ज हैं और जेल भी जा चुका है। वह नशे का भी लती था। varanasi और सारनाथ के बीच रेलवे लाइन के दोहरीकरण और इंटरलॉकिंग का काम मंगलवार को शुरू हो गया। इस काम को देखते हुए varanasi से गोरखपुर, जौनपुर, बलिया, आजमगढ़ की ओर जाने वाली सवारी गाड़ियों को निरस्त कर दिया गया। कई गाड़ियों को सारनाथ तक आने और कुछ को औड़िहार तक चलने की छूट दी गई है। पिछले साल 21 सितंबर को बीएचयू में छात्रा के साथ छेड़छाड़ की घटना के बाद हुए बवाल की न्यायिक जाँच रिपोर्ट विश्वविद्यालय प्रशासन को सौंप दी गई है। न्यायमूर्ति वीके दीक्षित की समिति ने अपनी रिपोर्ट में पूर्व कुलपति प्रोफेसर जीसी त्रिपाठी को क्लीन चिट दी है। घटना के बाद परिसर अशांत हो गया था। आगजनी उपद्रव के साथ ही न्याय की मांग कर रही छात्राओं पर लाठीचार्ज की गूंज लखनऊ से लेकर दिल्ली तक पहुँची थी। इस घटना ने उस समय varanasi में 2900 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात लेकर आए प्रधानमंत्री के दौरे को भी पीछे छोड़ दिया था। मीडिया और लोगों का पूरा ध्यान बीएचयू की ओर खिंच गया था। प्रोफेसर जीसी त्रिपाठी ने बवाल के बाद खुद को पाक साफ जताने के लिए अपनी ओर से न्यायमूर्ति दीक्षित समिति बनाई थी। उनकी इस जाँच कमेटी ने उन्हें क्लीन चिट देने के साथ ही उनकी बातों पर मुहर लगाकर काम पूरा भी कर दिया। वैसे इससे प्रोफेसर त्रिपाठी बरी होने वाले नहीं हैं। अभी पुलिस प्रशासन, उत्तर प्रदेश सरकार के साथ ही केंद्र सरकार और राष्ट्रीय महिला आयोग तक की जाँच रिपोर्ट आनी बाकी है। माना जा रहा है कि इनकी प्रारंभिक रिपोर्ट प्रोफेसर त्रिपाठी के खिलाफ ही रही। इसी वजह से उन्हें ज़बरदस्ती अवकाश पर भेज दिया गया था। अपने कार्यकाल के अंतिम दिन प्रोफेसर त्रिपाठी सिर्फ विदाई लेने विश्वविद्यालय गए थे।
चोलापुर थाना क्षेत्र के भरतपुर गांव में रविवार भोर धरसौना से सिंदोरा की तरफ जा रहा ट्रक राजेश विश्वकर्मा के घर में घुस गया। उस कमरे में मवेशी बंधे थे। हादसे में दो गाय घायल हो गई। ग्रामीणों ने जानवरों को बाहर निकाला और कड़ी मशक्कत के बाद ट्रक की स्टीयरिंग में फंसे ड्राइवर गुड्डू गौड़ को बाहर निकाला जा सका। ड्राइवर ने बताया कि उसे झपकी आ गई थी। मकान मालिक राजेश ने बताया कि हादसे में उसे लाखों का नुकसान हो गया। चोलापुर पुलिस ने चालक को हिरासत में ले लिया है। रोहनिया के हुलासी वीर गंगापुर में शनिवार की देर रात रतन अग्रहरी के किराना के आड़त में भीषण आग लग गई। घर में रखे तीन सिलेंडरों में भी विस्फोट हो गया। इससे मकान की सीढ़ी और कमरे की दीवार टूट गई। रतन दूसरी मंजिल पर पत्नी और बच्चों के साथ रहते हैं। शनिवार की रात साढ़े बारह बजे सांस लेने में समस्या हुई। जब उठे तो देखा कि आग लगी है और लपटें दूसरी मंजिल तक आ रही हैं। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची चौकी इंचार्ज राज बहादुर ने मकान के बाहर सीढ़ी लगाकर दूसरी मंजिल से परिवार को बाहर निकाला। रतन अग्रहरी के मुताबिक गोदाम में 50 लाख मूल्य का सामान रखा था जो जलकर राख हो गया। चार लाख रुपए नकद भी जल गए। रोहनिया विधायक ने मौके पर पहुंचकर ढांढस बंधाया। सेंट्रल जेल रोड स्थित वरुणा गार्डन अपार्टमेंट में पाँच एमवीए का ट्रांसफर लगा है। मंगलवार दोपहर अचानक शॉर्ट सर्किट से तेज धमाका हुआ। कुछ ही देर में आग की भयंकर लपटें और धुएं का गुबार देखकर आसपास के लोग सहम गए। सूचना पर पहुंची फायर ब्रिगेड ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया।
अभी किसी प्रकार के इसमें कमेंट करना जल्दबाजी होगी। जैसा कि आप देख रहे हैं अभी भी कुछ कुछ धुआं निकल रहा है, फायर सर्विस वाले लगे हुए हैं, इसलिए इस पे किसी निष्कर्ष पे पहुंचना जल्दबाजी होगी।
प्रथम प्रथम दृष्टया तो देखा जाता है बहुमंजिला इमारत है, वहाँ के जो सिक्योरिटी पॉइंट हैं वो उपकरण लेके लैस नजर आते हैं और अन्य जगहों देखा जाता है, यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं नजर आया।
नहीं सर ऐसे ऐसा उसमें उपकरण होने चाहिए सर आग बुझाने के।
फिर भी मैं कहूँगा कि अभी इसमें जो है कुछ किसी भी प्रकार का कमेंट करना जल्दबाजी होगी।